Hello friends, आज मैं आपके साथ एक ट्रेडिशनल गुजराती रेसिपी जिसे belan lapsi या kansaar कहते हैं वो शेयर करूंगी। ये हमारे घर में अलग तरीके से बनाया जाता है, वो भी दिखाती हूँ। सबसे पहले हम मिक्सर में गेहूँ ले लेंगे। गेहूँ को हम 20 सेकेंड्स के लिए 2-3 बार ग्राइंड कर लेंगे। एक साथ में ग्राइंड नहीं करेंगे जिससे कि उसका फाइन पाउडर ना बन जाए। फिर इस गेहूँ को हम ऐसे छान लेंगे। जो नीचे का जो पार्ट है वो हम lapsi के लिए यूज़ कर सकते हैं। ऊपर वाला जो बड़ा पार्ट है उसको हम fada lapsi के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अभी मैंने एक कटोरी lapsi ली है एक तपेली में। उसके अंदर हम एक बड़ा चमचा घी डालेंगे और बेलन से उसे ऐसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब एक कढ़ाई में हम एक कटोरी lapsi के लिए एक कटोरी पानी लेंगे और उसके अंदर एक बड़ी चम्मच भर के गुड़ को मिला लेंगे और पानी को उबालने देंगे। अब ये जो उबला हुआ गुड़ का पानी है इसे हम वो lapsi के मिश्रण में डाल देंगे और इसे वापस हम बेलन से अच्छे से मिक्स कर देंगे और बीच में ऐसे होल्स कर देंगे कि जिससे lapsi अंदर से भी अच्छे से पक जाए। ट्रेडिशनली हमारे यहाँ इसे कुकर में बनाते हैं, जिसके अंदर ऐसे स्टैंड रख के उसके ऊपर तपेली रख देते हैं और उसको कवर करके हम उस पर वजन के लिए एक बड़ा पत्थर रख देते हैं। इधर मैंने टोटल 5 सीटी बजाई है, आप 5 से 6 सीटी बजा सकते हो, उसमें रेडी हो जाती है। इसके साथ साथ हम शुगर को भी मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। lapsi में हम ऊपर से घी और शुगर डालते हैं, तो अपने स्वाद के अनुसार आप उसमें शुगर डाल सकते हो। अब चेक कर लेते हैं lapsi रेडी है कि नहीं। बहुत ध्यान से हमें चिमटे से इस पत्थर को दूर करना है, ये बहुत गर्म होता है तो संभाल के दूर करना है। अभी lapsi निकाल देते हैं। अभी ऊपर से उसमें हम घी और शुगर डालेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से और हाथ से अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो रेडी है ये ट्रेडिशनल गुजराती belan lapsi. आप भी ट्राई करिए।